और हर मैकेनिक के पास में दोस्तों ये हमारे जो ये वाला स्क्रू गेज होना चाहिए दोस्तों। तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी मोटर का, आप चाहे वो कोई सी भी मोटर हो, कितने भी हॉर्स पावर की हो, उसका डाटा निकाल सकते हो दोस्तों। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आशा है कि बहुत बढ़िया होंगे और स्वस्थ होंगे। आज दोस्तों हम इस video में kisi bhi motor ka data nikalne के बारे में जानकारी देंगे आपको, किस प्रकार हमको kisi bhi motor ka data निकाला जाता है, चाहे वो हमारी पनडुब्बी हो या submersible motor हो या फिर हमारी induction motor हो, kisi bhi motor ka data किस तरह से निकाला जाता है वो सारा इस video में हम आपको बताएंगे दोस्तों। तो आज का हमारा टॉपिक यही रहेगा कि हमको kisi bhi motor ka data किस प्रकार से निकालना होता है दोस्तों। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं किस प्रकार से डाटा निकालना होता है और डाटा निकालने के लिए हमारे को क्या-क्या करना होता है दोस्तों। जब भी दोस्तों हमारे पास कोई सी भी मोटर आए, चाहे वो पनडुब्बी हो, ओपन, open well motor हो या हमारी वी फोर submersible motor हो या वी सिक्स submersible motor हो या हमारी induction motor हो, सिंगल फेस की मोटर हो, चक्की की मोटर हो या कोई सी भी मोटर हो दोस्तों, तो आपके पास जब भी मोटर आए तो आपको सबसे पह-, पहले क्या करना है, मोटर खोलने के बाद में हमको डाटा निकालने के लिए हमेशा आप ध्यान रखें, कोई भी मोटर आए आपको, आपको किसी से डाटा पूछने की ज़रूरत ही नहीं रहेगी दोस्तों, किस तरह हमारा डाटा निकाला जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले हमको मोटर खोलने के जस्ट बाद क्या करना है वो बता देते हैं हम आपको। हमको कोई सी भी मोटर आए हमारे पास उसको खोल लेना है। खोलने के बाद में दोस्तों हमको उसकी केबल नहीं काटना है। सबसे पहला काम हमको ये करना है कि हमको उसको केबल नहीं काटना है। केबल में हमको देखना है उसका कि हमारा कनेक्शन कौन सा किया हुआ है उसमें दोस्तों। सबसे पहले देखिए, जैसे कि हमने इसकी केबल काट दी है, हमने तो इसकी केबल काट दी, आप केबल नहीं काटेगा, पहले उसका कनेक्शन देखिए कि कौन सा कनेक्शन है। जैसे कि इसमें हमारा ये देखिए तीन तार हमारे केबल में जुड़े हुए थे और तीन तार हमारा ये आपस में अंदर ही मिले हुए हैं, मतलब कि इसका स्टार कनेक्शन है दोस्तों। सबसे पहले हमने कनेक्शन समझ लिया। तो सबसे फर्स्ट काम हमारा ये रहता है, हमको kisi bhi motor का कनेक्शन देख लेना है, चाहे वो थ्री फेस की मोटर हो, सिंगल फेस की मोटर हो या हमारी induction motor हो। तो सबसे पहले हमको उसका कनेक्शन खोल के देख लेना है, उसमें कनेक्शन कौन सा किया गया है और किस तरह से किया गया है दोस्तों। सबसे पहले वो देख लेना हमको। इसके बाद में हमको दोस्तों क्या करना होता है, हमारी जो भी कॉइलें बैठी है, जैसे कि ये हमारी थ्री फेस की है, तो इसका हमको इसमें कितने सेट डले हैं वो आपको कंफर्म कर लेना है कि हमारी थ्री फेस की है, इसमें चार चार कॉइल के कितने सेट डलेंगे, तीन सेट डलेंगे। तो इस तरह से हमारी सारी मोटरों में अलग अलग डले हुए रहते हैं सेट। सिंगल फेस में हमारे सेट अलग डले हुए रहते हैं, थ्री फेस में अलग डले हुए रहते हैं, इंडक्शन मोटरों में अलग डले हुए रहते हैं। तो हमको सेट को देख लेना है कितने सेट डले हुए हैं टोटल हमारे। सेटों को देखने के बाद में दोस्तों हमको क्या करना है, सेट हमको देख लेना है कितने सेट डले हुए हैं टोटल। और फिर हमको तीसरा काम करना है दोस्तों, हमको इसका पिच देखना है। इसका पिच जो हमारी कॉयलों का पिच रहता है दोस्तों, पिच हम किसको बोलते हैं, जो हमारी ये स्लाटें रहती है, स्लाटों के बीच में हमारे जो ये कॉयल हम जो बिठाते हैं, जो हमारी एक कॉयल जो हमारी स्लाटों को घेरती है, मतलब समझ रहे हो आप, जैसे कि हमारी आपको बताएं हम, इसमें ये हमारी थ्री फेस की है। जैसे कि दोस्तों ये हमारी थ्री फेस की मोटर है। अब इसमें हमको पिच देखना है, तीसरे नंबर पे हमारा पिच आता है इसका, तो पिच हमको देखना है। तो इसका पिच देखिए किस प्रकार से देखा जाएगा। ये देखिए, ये हमारी जो स्लाटें हैं, यहाँ से जो हमारी कॉयल बैठाई हुई है, जैसे कि इसमें आपको दिखा दें हम, हमारी फर्स्ट वाली कॉयल जो बैठी है वो एक से दस पे बैठी है और सेकंड वाली ये जो कॉयल है एक से बारह पे बैठी है दोस्तों। तो इसको पिच बोला जाता है, मतलब कि इसका पिच दस बारह पे रहता है हमारा। तो हमको तीसरा काम ये करना है, हमको पिच देख लेना है। देखिए आपको दिखाएं हम, ये इस तरह से पिच हमारा गिन लेना हमको। कैसे, जैसे कि हमारी पहली वाली कॉयल है छोटी वाली, यहाँ से हमको काउंट करना है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और ये दस यहाँ पे आ गई, मतलब कि ये हमारा एक से दस पे इसका पिच हो गया दोस्तों। तो इसी प्रकार सारी मोटरों का पिच अलग-अलग रहता है। हमारी सिंगल फेस की मोटर का अलग रहता है, इंडक्शन मोटरों में अलग रहता है पिच। तो हमको पिच देख लेना है। हमारी सारी मोटरों का पिच अलग-अलग रहता है दोस्तों, तो हमको पिच देख लेना है। और एक बात और बता दें आपको, अगर यह याद नहीं रही सारी चीज़ें तो आप एक कॉपी पेन लेके बैठिए। जब भी कोई मोटर बैठ खोले आप और उसका डाटा निकाले तो आप एक कॉपी पेन लीजिए और उसमें पूरी डिटेल लिख लीजिए कि हमारी मोटर में कनेक्शन कौन सा था, दूसरा हमारा इसका पिच कौन सा था, पिच कितना था, वो भी लिख लीजिए आप, नोट कर लीजिए। तो ये सारी चीज़ें आपको नोट कर लेना है। अब इसके बाद में दोस्तों क्या आता है हमारा, हमारे कॉयलों में टर्न कितने हैं, तो हमारी कॉयलों का टर्न हमको काउंट कर लेना है। जैसे कि हमारी थ्री फेस की कॉयल है, थ्री फेस की मोटर है, तो थ्री फेस में हमको क्या करना होता है दोस्तों, अगर submersible motor हो या ओपन वेल मोटर हो थ्री फेस की, तो हमको एक ही कॉयल के केवल टर्न गिन लेना है, क्योंकि हमारे सबमर्सिबल जो थ्री फेस की मोटर आती है, सबमर्सिबल जो मोटर है, ओपन वेल या पनडुब्बी जो भी मोटरें आती है दोस्तों, उनमें सेम टर्न रहते हैं, तो हमको एक एक कॉयल के टर्न गिन लेना है उसमें। और अगर आप सिंगल फेस की मोटर है आपके पास में, तो सिंगल फेज में आपको दोस्तों बहुत सी मोटरों में अलग अलग टर्न भी आते हैं, जिसमें डबल बैठी हुई रहती है कॉइल हमारी, तो उसमें हमको स्टार्टिंग के टर्न अलग गिन लेते गिन लेने होते हैं और रनिंग के टर्न अलग गिन लेने होते हैं दोस्तों। तो सिंगल फेज में हमको अलग अलग टर्न गिनने हैं और थ्री फेज में आप चाहे तो एक ही कॉइल के टर्न काउंट कर लेंगे तो आपको सारी कॉइलों के टर्न पता चल जाएंगे, क्योंकि हमारे सिंगल थ्री फेज में जो रहते हैं दोस्तों वो सेम टर्न रहते हैं, एक जैसे ही टर्न रहते हैं, और सिंगल फेज में हमारे अलग अलग टर्न रहते हैं। और जो हमारी ये इसमें की इंडक्शन मोटरें आती है, इनमें भी हमको दोस्तों टर्न जो थ्री फेज की रहेगी उसमें एक ही कॉइल के गिन लोगे तो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि उसमें थ्री फेज में सेम टर्न रहते हैं। एक ही एक कॉइल के अगर काउंट कर लेंगे आप तो उसमें वही आएंगे। और अगर इसमें अगर आपको इंडक्शन मोटर में चक्की की मोटर या सिंगल फेस की मोटर आ रही है दोस्तों, तो उसमें आपको सारी कॉइलों को टर्न अलग अलग काउंट करना है, स्टार्टिंग के अलग करना है, रनिंग के अलग करना है, और सारी कॉइलों के एक सेट के पूरे, मतलब हमारा जो एक सेट रहता है दोस्तों, जितने भी कॉइल का एक सेट हो हमारा, चाहे वो तीन कॉइल का हो सिंगल फेस में या चार कॉइल का हो, तो आपको उसको उसके चारों कॉइलों के टर्न काउंट कर लेना है। तो इस प्रकार से हमको पहले इसका टर्न काउंट कर लेना है। तो देखिए ये तो हो गया हमारा ये काम, हमने इसके टर्न काउंट कर लिए। काउंट करने आप चाहे तो काटने से पहले टर्न काउंट कर सकते हैं, या फिर आप काट के कॉइल एक स्लॉट में जो हमारे जितने टर्न है दोस्तों वो हमको काउंट करना है, तो वो आप काट के भी कर सकते हो, कॉइलें निकाल के भी, या फिर काटने से पहले भी कर सकते हो। इसके बाद में दोस्तों क्या करना होता है हमको, इसके बाद में जो हमारा ये इसका गेज रहता है, एस डब्ल्यू जी जिसको बोलते हैं, वो गेज निकालना होता है दोस्तों। इसका इसका हमको गेज निकाल लेना है, हमारा इसमें कौन सा गेज आ रहा है वो हमको इसमें निकाल लेना है। और गेज किस प्रकार से निकाला जाता है आपको हम बता देते हैं, उसका भी निकालने का तरीका भी। इसमें गेज निकालने के लिए दोस्तों दो प्रकार के हमारे उपकरण आते हैं, या आप कुछ भी बोल सकते हैं इसको, स्क्रू, स्क्रू गेज बोलते हैं दोस्तों इसको। ये देखिए सबसे बढ़िया इससे हमारा गेज निकाला जाता है सही से, आप किसी भी मोटर का इससे गेज निकाल सकते हो। तो ये जो हमारा स्क्रू गेज रहता है, एक हमारी इसकी प्लेट भी आती है, गेज प्लेट भी दोस्तों, पर उससे आप सही से गेज नहीं निकाल पाओगे। आप चाहे तो वो भी बाई कर सकते हो और आप चाहे तो ये भी ले सकते हो दोस्तों, पर हम सजेस्ट करेंगे आपको कि आप ये लीजिए, इसमें हमारा सही से गेज निकलता है दोस्तों, और ये हमारा स्क्रू गेज है, बहुत ही बढ़िया रहता है और इससे हमारा गेज निकाला जाता है। अब इसको चलाना कैसे होता है दोस्तों, इसके लिए हम एक सेपरेट video बनाएंगे। इस video में अगर हम बताएंगे सारी चीज़ें तो बहुत बड़ा हो जाएगा video हमारा, तो इसके लिए हम एक video बना देंगे और हर मैकेनिक के पास में ये होना चाहिए दोस्तों। तो एक तो हमारा ये स्क्रू गेज आता है, इसकी लिंक भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां से परचेस कर सकते हो। ये आपके पास होना चाहिए दोस्तों, बहुत ही बढ़िया रहता है हमारा। इसमें हमारे सारे कोई सी भी मोटर हो, किसी भी मोटर का गेज हम इससे निकाल सकते हैं दोस्तों, क्योंकि ये हमारा गेज निकालने के लिए रहता है, एस डब्ल्यू जी निकालने के लिए दोस्तों। और दूसरा हमारी एक इस प्रकार की गेज प्लेट आती है दोस्तों, ये देखिए, ये जो गेज प्लेट है इस पर क्या है दोस्तों, हमारे सारे नंबर लिखे हुए रहते हैं। ये देखिए, ये उन्नीस नंबर, बीस नंबर, इक्कीस नंबर, बाईस नंबर, इनमें हमारा इस प्रकार इसमें डाल के वायर देखना होता है दोस्तों। इस तरह से, इस तरह से इसमें जो जोन से गेज में हमारा ये देखिए, इस तरह से इसमें डाल के देखना होता है। तो इससे हमारा पता चलता है कि इसमें कौन सा गेज डला हुआ है। तो ये भी, इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इसमें एक इस प्रकार का भी आता है दोस्तों, और एक गोला भी, गो, गोल आकार का भी आता है दोस्तों। तो आप वो भी वहाँ से परचेस कर सकते हो आप चाहे तो। ये हमारे पास होना चाहिए दोस्तों, और हर मैकेनिक भाई के पास में दोस्तों इन दोनों में से एक औजार जो है हमारा होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि गेज निकालना हमारा हर मोटर का अनिवार्य रहता है। तो ये आप चाहे तो परचेस कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दोनों की लिंक डाल दूंगा, वहाँ से आप ले सकते हो। बहुत ही बढ़िया है दोस्तों, और ये हमारे पास में होना भी चाहिए। और हर मैकेनिक के पास में दोस्तों ये हमारे जो ये वाला स्क्रू गेज होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इसी से सही हमारा गेज निकलता है। और आप चाहे तो ये दोस्तों इसका जो गेज निकालने का है, आप चाहे तो आपके पास अगर ये नहीं भी हो तो आप जहाँ पे भी वायर लेने जाओगे दुकान पे दोस्तों, तो उसमें वो उसको बोलना है आपको इसका गेज निकाल दीजिए, तो वो आपको इसका गेज बता देगा दोस्तों, एस डब्ल्यू जी बता देता है। तो ये हमको एस डब्ल्यू जी कर लेना है दोस्तों। इसके बाद में दोस्तों हमको क्या करना है, मोटर को हमारी काट लेना है। ये हमारा परफेक्ट इसमें डाटा निकल गया है। काटने के बाद में दोस्तों हमको इसका पूरे वायर, जो वायर रहता है पूरी मोटर का, उसका वेट कर लेना है, वजन कर लेना है दोस्तों। तो इससे कि हमको पता चल जाएगा कि कितना हमारा वायर इसमें मोटर में लगा हुआ है। ये हमारा लास्ट काम हो गया दोस्तों। तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी मोटर का, आप चाहे वो कोई सी भी मोटर हो, कितने भी हॉर्स पावर की हो, उसका डाटा निकाल सकते हो दोस्तों। और ये दोस्तों हमने जो आपको बताया, ये डाटा निकालने का बहुत ही आसान और सरल तरीका है।
इससे आप किसी भी मोटर का डाटा aasani se निकाल सकते हो, चाहे वो कोई सी भी मोटर हो, आपको हमने बता दिया वो कितने भी हॉर्स पावर की हो, वो चाहे वो induction motor हो, हमारी थ्री फेस की मोटर हो या सिंगल फेस की मोटर हो, पनडुब्बी मोटर हो, open well motor हो या submersible motor हो, वी सिक्स की मोटर हो, कोई सी भी मोटर हो, इस तरह से आपको डाटा निकालना है, लेना है दोस्तों। और आपको इस प्रकार से अगर आप डाटा निकाल के winding करोगे तो आपको किसी से डाटा पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इस तरह से दोस्तों आपको बहुत ही आसान तरीके से आप किसी भी मोटर का डाटा निकाल सकते हो। आपको किसी से भी पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि हमको कौन सी मोटर में कौन सा डाटा डालना है दोस्तों। तो जब भी आपके पास मोटर आए, ये आपको ये काम कर लेना है और इस प्रकार से हमको डाटा निकाल लेना है और एक कॉपी पेन पे नोट कर लेना है दोस्तों। तो इस तरह से दोस्तों आपको डाटा निकालना होता है किसी भी मोटर का। तो I hope तो दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों आज की video में इतना ही, फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में फिर नए टॉपिक के साथ में। Thank you for watching my video.